अमेठी में एक पत्रकार ने सवाल पूछा, Smriti Irani गुस्से में आ गईं। पत्रकार को बहुत कुछ बोला तो सपा नेता Kajal Nishad ने उनकी कही बात को पकड़ लिया। Kajal Nishad एक दिन तक तो नहीं बोली, लेकिन जब लगा Smriti Irani माइलेज लेने के फिराक में है तो बोल दिया। चंद शब्दों में पोल खोल कर रख दी। काजल ने ईरानी से ऐसा पूछा सवाल कि मामला लाइमलाइट में आ गया। सब पूछने लगे स्मृति से काजल वाला सवाल। बड़े दिनों के बाद सपा नेता Kajal Nishad ने फिर अपना अंदाज दिखाया, फिर अपने तेवर से वाकिफ कराया, फिर से अपने विरोधी को निशाने पर लिया, फिर से एक ऐसे मुद्दे को साथ दिया है जिसे इस वक्त साथ की जरूरत थी। अमेठी में कैबिनेट मंत्री Smriti Irani ने एक पत्रकार को खूब लताड़ लगाई थी, बहुत कुछ कहा था, एक अलग तरह के अंदाज को दिखाकर मौन रहने की नसीहत दी थी। उस पत्रकार का बस कसूर इतना था कि Smriti Irani से सवाल उनके मन मुताबिक नहीं किया, अपने मुताबिक सवाल कर दिया तो वो रूठ गई, खरी खरी सुना दी। ईरानी ने पत्रकारों को अपने तल्ख तेवर दिखाने के प्रयास किए तो Kajal Nishad ने Smriti Irani को ही घेर लिया। अब काजल ने कुछ ऐसा सवाल Smriti Irani से किया, कुछ ऐसा जवाब मांगा, कुछ इस तरह से कांग्रेस नेता राहुल गांधी से कनेक्शन किया। Smriti Irani की नजर काजल के कहे शब्द पर पड़ी होगी तो शायद मिजाज गर्म जरूर हो गया होगा, आंखें जरूर लाल हो गई होंगी, गुस्सा बहुत खूब तरीके से आया होगा, बहुत कुछ उनके खिलाफ करना चाह रही होंगी लेकिन कर नहीं पाएंगी, क्योंकि Kajal Nishad पर सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव का हाथ है। अखिलेश का Kajal Nishad को आशीर्वाद है। Kajal Nishad ने कैबिनेट मंत्री Smriti Irani के बारे में क्या कहा उसके बारे में बताएंगे, पहले जान लीजिए Smriti Irani ने उस पत्रकार को क्या कहा था।
लोकसभा क्षेत्र का अपमान मत करो। तुम भास्कर से हुए तो क्या,
नहीं मैम, भास्कर से कोई मतलब नहीं, अपमान करने वाली।
इसलिए कह रही हूँ दैनिक भास्कर से हो, एक सेकेंड, मैं जानती हूँ मैं क्या हूँ, लेकिन दैनिक भास्कर से हो तो सलोन विधानसभा मेरी विधानसभा है,
आप सबसे मुखर सांसद और एक मुखर नेता हैं जी,
जी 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 जी।
लोकसभा क्षेत्र की, आप अपमान मत करो।
लेकिन मैम अगर आप इस क्षेत्र में आई हैं तो फिर
आप मेरे क्षेत्र के लोगों का अपमान मत करिए।
दो शब्द बोल दिया दीदी, दो शब्द बोल दीजिए,
नहीं मैम, आप
और
बोल तो बोल दीजिए
आप
भैया
दो शब्द।
माइक लाओ यार।
जो मेरे क्षेत्र का अपमान कर दे पत्रकार होते हुए,
नहीं नहीं,
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल
क्या बात
आपके क्षेत्र का अपमान नहीं हो रहा, लेकिन आप पहली बार ऐसा कर रही हैं तो इसलिए आपसे मैं कह
नहीं।
क्या पहली बार
रहा हूँ, मतलब आप दो शब्द बोलना नहीं चाह रही हैं।
दो शब्द बोल दिए दीदी, दो शब्द।
अगर आप आप अगर मेरे क्षेत्र का अपमान करेंगे भैया तो मैं आपकी मालिकाना उनको फोन करके कहूंगी पत्रकार को अधिकार नहीं क्षेत्र की जनता का अपमान करे।
नहीं मैं जब कोई कोई नहीं, कोई अपमान नहीं हो रहा है
भरत अग्रवाल जी है ना, मैं करूंगी फोन और कहूंगी सलोन विधानसभा क्षेत्र अमेठी लोकसभा क्षेत्र का हिस्सा है, मेरी क्षेत्र की जनता का अपमान मत करिए।
जी जी जी।
आप होंगे बड़े रिपोर्टर, लेकिन आपको जनता का अपमान करने का अधिकार नहीं है।
दीदी। दो हम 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 लोग दो शब्द बोलने के लिए।
आइंदा मेरे क्षेत्र की जनता का अपमान मत कीजिएगा भैया, आगे से मेरी क्षेत्र की जनता का अपमान मत करिएगा। बहुत प्यार से निवेदन कर रही हूँ।
अब उस पत्रकार से उसके ही ऑर्गेनाइजेशन ने मुंह मोड़ लिया, उसे अपना मानने से इनकार कर दिया। शायद कैबिनेट मंत्री Smriti Irani के सामने साष्टांग हो गई। लेकिन सपा नेता Kajal Nishad के सियासी मूड तो इस वक्त कुछ और ही है। इस बार की तरह इस बार भी अपने ही तरीके का है। वो खामोश नहीं रही, चुप्पी नहीं साधी। कैबिनेट मंत्री Smriti Irani का अपने तरीके से मौज ले ली, अपने तरीके से उन्हें तंज कस दिया। Kajal Nishad के कहे हर शब्द Smriti Irani के लिए एक तरह से झटके जैसा है। आइए आपको बता दें Kajal Nishad ने ट्विटर पर Smriti Irani के बारे में क्या लिखा, जिसकी चर्चा पूर्वांचल में हो रही है।
सुस्त उत्पादन से चीनी महंगी होने के आसार हो चले हैं। दरअसल घरेलू बाजार में उत्पादन में सुस्ती देखते हुए इसकी आशंका है कि देश में चीनी महंगी हो सकती है। तो अब सवाल यह है कि पत्रकारों को धमकाकर राहुल गांधी से मोहब्बत की आशा में स्मृति जी तेरह रुपए में शक्कर कब देंगी? Kajal Nishad यहाँ Smriti Irani से वही सवाल कर रही हैं जो कभी Smriti Irani कांग्रेस के शासन के दौरान तब के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह से किया करती थी। कभी गैस सिलेंडर लेकर धरने पर बैठ जाया करती थी, सरकार से सवाल किया करती थी, महंगाई डायन से कब निजात मिलेगी। कभी देश की सुरक्षा के मामले में सरकार को चूड़ियां दिखाया करती थी। अब वही दौर Kajal Nishad को दिख रहा है, तो वो भी Smriti Irani से उसी तरह का सवाल कर रही हैं। क्या Smriti Irani Kajal Nishad के सवाल का जवाब देंगी या फिर इग्नोर करने की कोशिश करेंगी? आपको क्या लगता है? अपनी राय जरूर दें। पेज को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।